हेलो बच्चों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे channel easy way to study में। बच्चों, आज हम आपके लिए लेके आए क्लास सिक्स टू एट की Worksheet No. 67। बच्चों, जैसे कि आप सभी जानते हैं, सबसे पहले यहाँ पे हमें अपना नाम लिखना होता है और नेक्स्ट फील्ड में हमें अपने क्लास टीचर का नेम लिखना होता है। चलिए देखते हैं अपनी वर्कशीट। उससे पहले बच्चों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएँ जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आती है आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए देखते हैं अपनी worksheet. Just like every day I was watering plants in my terrace garden. हर दिन की तरह मैं अपने छत पर पौधों को पानी दे रहा था या दे रही थी। Suddenly a lot of honey bees came flying. एकदम से कुछ हनी बीज मेरी तरफ उड़ते हुए आई। When I checked carefully I noticed a honeycomb on one of the big plants. जब मैंने ध्यान से देखा तो एक मधुमक्खी का छत्ता एक बड़े पौधे पर लगा हुआ था। I was very excited to see it because I had only read about it in the books till now. मैं उसे देखकर बहुत ही उत्सुक था क्योंकि उसके बारे में मैंने अभी तक सिर्फ किताबों में ही पढ़ा है। Now I understand why reading books is so important. परंतु अब मुझे समझ में आया कि किताबों को पढ़ना कितना ज़रूरी है। Had I not learned about staying away from the honeycomb, I would have touched it out of curiosity and got bitten by the honey bees. अगर मैंने मधुमक्खी के छत्ते से दूर रहने के बारे में नहीं पढ़ा होता तो मैंने उसे उत्सुकतावश छेड़ दिया होता और मधुमक्खियों द्वारा काट लिया गया होता। Come let's find out some interesting information. चलिए कुछ इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन के बारे में जानते हैं। यहाँ पे बच्चों आप देखेंगे तो यहाँ पे अलग-अलग टाइप के हनी कॉम्स दिखाए गए हैं। आप देखेंगे तो हनी कॉम्स की शेप कैसी होती है। हनी कॉम्स में छोटे-छोटे हेक्सागन्स बने होते हैं जो यहाँ पे दिखाई भी गए हैं। चलिए आगे देखते हैं बच्चों। इसके बाद आता है हमारा क्वेश्चन आंसर सेक्शन और इसमें हमें चार क्वेश्चंस पूछे गए हैं। चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस के आंसर। फर्स्ट क्वेश्चन है what is the shape of honeycomb. तो बच्चों यहाँ पे आपने देखा हनी कॉम में हमारे छोटे-छोटे हेक्सागन्स बने हुए हैं, तो आप इसका आंसर लिख सकते हैं hexagonal shape. Bees build cylindrical cells that later transform into hexagonal prisms. बच्चों इनकी शेप होती है हेक्सागोनल शेप बनने के बाद, परंतु जब मधुमक्खियाँ इस ब-, छत्ते को बना रही होती हैं तो इनकी शेप सिलेंड्रिकल एंड सर्कुलर होती है, जो बाद में अपने आप हेक्सागोनल शेप में कन्वर्ट हो जाती है, जो बाद में चारों तरफ से प्रेशर पड़ने के कारण हेक्सागोनल शेप में कन्वर्ट हो जाती है। चलिए आगे देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the substance in honeycomb and how it is beneficial for us. यानी कि मधुमक्खी के छत्ते में क्या-क्या सब्सटेंस मिलता है और यह हमारे लिए कैसे फ़ायदेमंद है। चलिए देखते हैं बच्चों इसका आंसर।
बच्चों, इसका आंसर आप कुछ इस टाइप से लिख सकते हैं। Honey and wax are found in honey combs, यानी मधुमक्खी के छत्ते में शहद और वैक्स मिलता है। Honey is packed with vitamins, enzymes and antioxidants. Honey में विटामिन्स, एंजाइम्स एंड एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। और इसके बेनिफिट्स क्या क्या होते हैं? Boost immune system, reduces risk of heart diseases, treat cough and sore throat, promote better sleep. तो बच्चों, ये सभी हमारे हनी के बेनिफिट्स होते हैं। चलिए आगे देखते हैं। हमारा थर्ड क्वेश्चन है बच्चों, do you know that honey bees play a very important role in protecting the environment? Collect information about it. इसका मतलब बच्चों, जो हमारी मधुमक्खियाँ होती हैं वह हमारे एनवायरनमेंट को बचाने में बहुत ही अहम भूमिका निभाती हैं। चलिए इसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं। इसका आंसर आप लिख सकते हैं बच्चों, they support the growth of trees, flowers and other plants which serve as food and shelter for various big and small creatures. They help in pollination, provide food source to us, helpful in developing wildlife habitat for millions of other insects and animals. तो बच्चों, ये सभी हमारी हेल्प होती है जो वो हमारी हनी बीज करती हैं। तो आप ये सभी हेल्पफुल आइटम्स हनी बीज के बारे में लिख सकते हैं। चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है what other animals protect the environment apart from honey bees, list them. यानी हनी बीज के अलावा और कौन से जानवर हमारे एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने में हेल्प करते हैं, उनके बारे में लिखिए। बच्चों, इस क्वेश्चन के आंसर में आप लिख सकते हैं squirrels helps in planting trees by taking seeds from one place to another. जो हमारी गिलहरियाँ होती हैं वह हमारे पेड़ पौधे लगाने में मदद करती हैं, क्योंकि वह पेड़ों, पेड़ पौधों के बीजों को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाते रहती है अपने खाने के लिए। Narwhals assist scientist in collecting data. बच्चों, नार्वेल्स जो होती हैं वो हमारे साइंटिस्ट को अलग अलग जगह के डाटा को कलेक्ट करने में हेल्प करती हैं। Birds balance nature. Rat helps in landmine detection. बच्चों, जो हमारे रैट्स होते हैं उनकी स्मेलिंग पावर काफ़ी ज़्यादा होती है, तो उन्हें आजकल हम लैंडमाइन डिटेक्शन के लिए भी यूज़ करते हैं, जहाँ पहले डॉग्स का यूज़ किया जाता था। आगे बच्चों, elephants help in creating water sources by digging with their large tusk. बच्चों, जब सूखा पड़ता है तो हाथी अपने लंबे लंबे दांतों का इस्तेमाल करते हुए ज़मीन खोदकर वहाँ से पानी निकालते हैं और यह सूखे के टाइम पे बाकी जानवरों की भी पानी से मदद करते हैं। बच्चों, ये हमारी वर्कशीट का लास्ट क्वेश्चन था। इसी के साथ हमारी वर्कशीट यहाँ पे कंप्लीट होती है। आई होप आप सभी को अच्छे से समझ में आई होगी।
बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो उसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। हम आपके क्वेश्चन को जल्द से जल्द आंसर करने की कोशिश करेंगे। और बच्चों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही नई नई वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएँ, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.